Hey everyone, welcome to the Fuiyasrecipe. The Fuiyasrecipe में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आज लेके आई हूँ मटन मसाला की रेसिपी काफ़ी सिंपल तरीके से। तो यहाँ पे ना हमने लगभग ट्वेल्व फिफ्टी ग्राम्स सवा किलो का मटन लिया है और उसका आधा बिल्कुल प्याज लेंगे, तो आधा किलो हमने प्याज लिया है। तो उसमें से ना हम थोड़ा सा रखेंगे मसाला के लिए भी, और मतलब सेवेंटी परसेंट इसमें मैरिनेशन के टाइम पे ही डाल देंगे मटन के साथ। तो प्याज हमने डाल दिया है और हल्दी लेंगे, Turmeric Powder कुछ टू टेबल स्पून के लगभग है ये, और Salt As per taste. हमने यहाँ पे salt two and half table spoon के लगभग लिया था। इन सारी चीज़ों को ना एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हाथों से ही हम मिला लेंगे इसे मटन के साथ सारी चीज़ों को। और अब ना हम इसमें मसाला भी अभी डालेंगे। तो अदरक लहसुन फिफ्टीन फिफ्टीन ग्राम्स दोनों लिया है, और Garam Masala डालेंगे, जीरा डालेंगे एक टेबल स्पून के लगभग। इन सारी चीज़ों को ना पीस लेंगे। और कुछ आठ से दस हमने लाल मिर्च लिया था, और प्याज जो हमने बचा कर रखा था वो भी इसमें अब डाल देंगे। सारी चीज़ों को पहले पीसेंगे फिर प्याज पीसेंगे, और ये फाइन पेस्ट बनाकर ना उसे भी इसके साथ मैरिनेट करेंगे हम लोग। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ, मटन और सारी चीज़ें जो भी हमने डाले हैं ना सबको मिक्स कर लेंगे। इसमें हरा मिर्च भी हमने डाला है, तीन चार ही डाला है, तो आप स्वाद के अनुसार ही डालें, ज़्यादा तीखा चाहिए तो कम ज़्यादा कर ले। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, कुछ दस मिनट के लिए मैरिनेट करके रख देंगे। यहाँ पे तेल हमने कुछ फिफ्टी ग्राम्स लिया है। गरम हो जाएगा ना तो फिर उसमें हाफ टेबल स्पून जीरा और तेज़पत्ता डाल देंगे। वो अच्छे से फ्राई हो जाए तो जो मैरिनेट हो करके हमने रखा था मटन को बाकी चीज़ों के साथ वो इसमें डाल देंगे। सारे मटन को हम इसी तरह इसमें डाल देंगे। और ना फिर इसे कुक करेंगे। अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, ड्राई कुक ही करेंगे। कुछ 25 मिनट से 30 मिनट्स तक हम इसे फ्राई करते रहेंगे कंटिन्यू, ताकि इसका जो कलर है ना वो डार्क ब्राउन में हो जाए। तो सारा मैरिनेट किया हुआ मटन हमने इसमें डाल दिया है। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेल के साथ।
ये उबलने लग गया अभी। अभी ना हम इसका लीड लगाएंगे नहीं, बस कवर करके रखेंगे, क्योंकि हमें इसे हर पाँच मिनट चार मिनट के बाद ना चलाते रहना है। देखिए इसका कलर काफ़ी अच्छा चेंज हो गया और इसका ना काफ़ी अच्छा एक एसेंस आने लगता है, एरोमा। सिक्सटी परसेंट ना ये फ्राई करते वक्त ही कुक हो जाएगा। तो इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे थर्टी मिनट्स तक, ट्वेंटी फाइव से थर्टी मिनट्स तक। कलर काफ़ी अच्छा चेंज हो जाएगा, एरोमा जब आने लगेगा तब हम इसमें पानी मिलाएंगे। ये काफ़ी अच्छे से कुक हो गया है अभी। अब हम इसमें लगभग तीन से साढ़े तीन कप पानी डालेंगे। ये सारा अच्छे से पानी में मतलब अच्छा सा पानी ऊपर तक आ जाए, बस उतना पानी हम इसमें डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे तीन कप के लगभग पानी लिया था। एक बार अच्छे से मिला लेंगे सारी चीज़ों को। और अब ना इसका लीड लगा देंगे। और अगर आपको ज़्यादा गला हुआ मटन अच्छा लगता है तो छः से सात सीटी लगाएं, और अगर कम मतलब थोड़ा हार्ड रहे तो चलता है, तो थ्री से फोर सीटी उतना ही लगाएंगे। फ्लेम को हाई में ही रखेंगे, बाद में हम फ्लेम को स्लो और मीडियम के बीच में कर देंगे। ये ना हमारा मटन मसाला बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसे सर्विंग बॉल में निकाल लेंगे। काफ़ी स्वादिष्ट बनता है ये, कोई मसाला की ज़रूरत नहीं है, सिंपल मसाला से ये बन जाता है, बहुत टेस्टी बनता है। ज़रूर बना के ट्राई करें इसको। और अब हम ना इसको कोरिएंडर लीव्स से, धनिया पत्ता से गार्निशिंग कर देंगे और सर्व करेंगे। गरम-गरम खाने में ये बहुत बहुत मज़ा आता है। ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताइए कैसा लगा। Thanks for watching.